देखो, मैं उतिन भी समझा रहा था किसी को, कि कर्मफल जो है ना वो भोगना पड़ता है, गलत मत करना कभी भी, इस बिजनस में क्या जिंदिगी में मत करना, वो एक आदमी गुस्से में अपने मैनेजर को चांटा मार गया, पता नहीं उसको किस बात का गुस्ता था, उसने बीवी को दिया, अब बीवी क्या करती, बड़ा गुस्ता था, उसने बड़े-बड़े लड़के पर एक मारा, अब बड़े-बड़े लड़के का बस ना मा पर चले ना बाप के, उसका छोटा भाई बैटा था, खेल-खेल में उसने एक रपेट उसको दिया, दुकानदार ने मैनेजर को सपेटा, मैनेजर ने बीवी को मारा, बीवी ने बेटे को मारा, बेटे ने छोटे भाई को मारा, अब छोटा भाई के घर में और कुछ था नहीं, जिसको पीट सके, तो गुस्से में बाहर गया, बाहर कुत्ता था, उसे लात मारी, अब कुत्त को जब लात मारी कुट्ता भागा और उसने एक आदमी के पैर में काटा और वह आदमी वही था जो दुकानदार जिसने मैनेजर को मारा तो मैं आप तो बता दूँ एक चांटा भी किसी को गलत मारा तो कर्म फल तो भोगना ही पड़ता है आप सोचो कि कुछ नहीं है तो खाता चल रहा है उसका खाता बड़ा शानदा है उसके खाते में 0.00001% एरर नहीं है न वो कहते हैं कि आख ने फल देखा तो मन में लालसा फल देखा आखने गई पैर अब पैर ने देखा तो पैर तोड़ नहीं सकते फल तोड़ा हाथ ने जिसने देखा वो गया नहीं जो गया उसने तोड़ा नहीं जिसने तोड़ा उसने खाया नहीं जिसने खाया उसने रखा नहीं चला गया पेट में और थोड़ी देर में ज सुन दिकले आँख से देखा उसी ने था कर्मफल भोगना है यार